Hello, welcome to another episode of House of Wellness. कई महीनों पहले की ये बात है, मैं एक आँख के हॉस्पिटल में गई थी और वहाँ पर मेरे पास एक औरत बैठी थी। तो मैंने उसके साथ बात करना शुरू किया। तो मुझे पता लगा कि उसकी एज सेवेंटी फाइव इयर्स की थी और वो वहाँ पर उसकी कैटरैक्ट का चेकिंग करने के लिए आई थी। अ, उसे पता था कि उसके कैटरैक्ट का सर्जरी होने वाला है, लेकिन वो डेट्स वगैरह कंफर्म करने के लिए आई थी। तो मैंने उसको पूछा कि आप अकेले आए हो, आपके साथ कोई आया नहीं है? तो बोली नहीं, मैं उबर लेकर आ गई हूँ। तो मैं बोली आप किसके साथ में रहते हो घर पर? तो बोले मैं तो अकेली रहती हूँ, मेरे बच्चे हैं सेम सिटी में रहते हैं और वो एवरी वीक मिलने आते हैं मुझे, लेकिन ऐसे तो मैं घर में अकेली ही रहती हूँ और मैं अपना काम सब अपने हाथ से ही करती हूँ। I prefer to be independent. तो मैं एकदम सरप्राइज हो गई और मैं उसको बोली कि would you mind telling me कि आपकी एज कितनी है? तो उसने बोली मैं ये साल सेवेंटी फाइव की हुई हूँ। I was very very impressed. और फिर उसका चांस आ गया डॉक्टर के पास जाने का, तो बाय बोलकर वो चले गए। अब थोड़ी देर के बाद मेरे पास दूसरी एक लेडी आई, तो मैं उसके साथ बात करना शुरू करी। तो वो लेडी एकदम दुखी लग रही थी और मैंने उसको पूछा क्या बात है, आपकी तबीयत ठीक नहीं है? तो बोले हाँ, कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, मेरी मेरे आ, आँख में दुख रहा है, तो मैंने चेकअप करने के लिए मैं आई हूँ। तो मैं बोली आपके साथ में कोई आया है? बोले हाँ, मेरा बेटा आया है, वो पेमेंट करने गया है और अभी आता ही होगा। तो मैंने उससे बातचीत करना शुरू किया और बोला कि आप अ, अकेले रहते हो या आप किसी के साथ रहते हो? तो बोले नहीं, मेरे बेटे के साथ में रहती हूँ। तो मैं बोली आप कहाँ जाते हो, अ, कहीं घूमने फिरने जाते हो कि कोई दोस्त बिरा, बिरादर है आपके, कोई फ्रेंड्स यहाँ पर? तो बोले कि हाँ है, लेकिन मैं तो किधर जाती नहीं हूँ क्योंकि मुझे कोई लेकर नहीं जाता है। मेरे बच्चे हैं, बे, बेटे के साथ रहती हूँ, बेटी भी यही शहर में है, लेकिन उन लोग उन लोग की लाइफ में इतनी बिजी है कि हम उनके पास टाइम नहीं होता है मेरे साथ में मुझे कहीं लेके जाने के लिए। तो मैंने बोला कि ओ, तो आप अकेले क्यों नहीं चले जाते हो?
तो बोले ये एज के अंदर मैं कैसे अकेले जाऊँ, आई मीन कुछ हो गया तो। तो मैंने बोला "आ, आप अगर माइंड ना करें तो मुझे बता सकते हैं आपकी एज क्या है? बोले मैं सिक्सटी इयर्स की हो गई हूँ, सीनियर सिटीजन हूँ, और अ, ऐसे कैसे मैं अकेली जाऊँ, मुझे चाहिए कि कोई मेरा कोई सहारा हो, साथ में कोई जाए, मुझे लेकर जाए तो मैं जा सकती हूँ, नहीं तो भगवान ने मुझे ये हाल में छोड़ा है तो अब मुझे क्या करना है, वो ही हाल में रहना है। और फिर मेरा टाइम आ गया डॉक्टर के पास जाना, तो फिर मैं उसको बाय बोल के निकल गई। लेकिन फिर मैं घर आते आते सोच रही थी कि ये दो विमेन और totally different point of views, तो ये क्या है? तो मुझे ख्याल आया कि जिस तरह से हम कभी कभी you know आप भी एक्सपीरियंस करे होगे कि लॉन्ग डिस्टेंस बस में कहाँ गए होगे एक शहर से दूसरे शहर में, और बहुत ही बार ब्यूटीफुल नज़ारा है, अ, पेड़ है और क्लियर स्काई है और अ, काफी सारी अच्छी चीजें होती है देखने के लिए, अच्छी हवा आती है, लाइट है। थोड़ी देर हम लोग देखते हैं और कभी कभार नहीं ठीक मूड नहीं है तो हम वो ग्लास विंडो नीचे कर देते हैं, बंद कर देते हैं, और वो हमारे अंदर ही जो बस में जो लोग है अ, उनको देखते हैं और उनकी लाइफ में क्या हो रहा है या हमारी लाइफ में क्या हो रहा है वगैरह। वो वो ही लाइफ, वो ही बस के अंदर जो लोग होते हैं वो ही हम देखते हैं करते हैं। लेकिन बाहर इतना ब्यूटीफुल नज़ारा है तो वो हमको ध्यान नहीं होता है। तो हमारी लाइफ में भी हम इस तरह से ही करते हैं। तो मैं सोचने लगी ये दो लेडीज के बारे में कि उनका मेंटल चैटर क्या होता होगा पूरा दिन। आपको अगर याद है कि लास्ट जब भी मैंने लास्ट एपिसोड मेरा था उसमें मैंने एक मेंटल चैटर की बात करी थी, जो बार बार हम जो सोचते रहते हैं उसको मेंटल चैटर कहते हैं। तो मैं सोच रही थी जो वुमन थी जो इंडिपेंडेंट रहना पसंद करती थी उसका मेंटल चैटर कैसे होगा, और ये जो लेडी है जो सोचती है कि मैं सीनियर सिटीजन हो गई हूँ, अब तो मुझे अ, अकेली मैं कहाँ जा नहीं सकती हूँ, I am so dependent on everybody, उसका मेंटल चैटर कैसे होगा। आप भी सोच सकते होगे कि, और आपको अंदाजा आ गया होगा कि इनका दोनों का मेंटल चैटर कितना डिफरेंट होगा। अब ये मेंटल चैटर है वो हमारा जो मेंटल मॉडल होता है जिसे अ, या जिसे हमारी सोच कह सकते हैं उस पर निर्भर होता है। तो ये जो पहले वाली लेडी थी उसका जो उसकी जो सोच थी, उसका जो मेंटल मॉडल था वो था कि किसी भी एज में मैं इंडिपेंडेंट रह सकती हूँ, मुझे किसी की जरूरत नहीं है और मैं अपना काम खुद कर सकती हूँ। वेरेस वो दूसरी लेडी का जो मेंटल मॉडल था वो था कि ओ एक एज, ये मेरी एज हो गई है, अब मैं सिक्सटी इयर्स की हो गई हूँ, तो अब मैं सीनियर हो गई हूँ, अब मैं अकेली नहीं जा सकती हूँ कहाँ पर, अकेली नहीं रह सकती हूँ, मैं सब पर डिपेंडेंट हूँ। तो वो उसकी सोच थी। और हम हर चीज हमारी सोच के हिसाब से करते हैं, हमारे मेंटल मॉडल के हिसाब से करते हैं। अगर आप आपकी लाइफ की तरफ थोड़ा सा ध्यान दे और नोटिस किए किए कि हम हमारे में हमारी सोच क्या है जिसके जिसकी वजह से हम ये लाइफ लीड कर रहे हैं, तो ये हमारी सोच क्या है। और ऐसे नहीं है कि हर सोच नेगेटिव हो सकती है जो हमारे फायदे की नहीं है, लेकिन अगर आपकी कोई भी सोच आपके फायदे के लिए नहीं है, आपको फायदा नहीं हो रहा है उससे, अगर आप नोटिस करेंगे और अगर आपको उसका ख्याल आए तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये है कि अगर आप उसको रियलिटी समझ लें, जैसे कि ये जो औरत थी जो सिक्सटी इयर्स ओल्ड, उसने अपनी रियलिटी बना ली थी कि वो सिक्सटी इयर्स है और वो डिपेंडेंट है। लेकिन क्या ये हर सिक्सटी ईयर ओल्ड की रियलिटी है? ये एक सोचने की बात है। क्या ये उसकी सोच क्या उसे मदद कर रही थी या उसकी लाइफ में हिंड्रेंस पैदा कर रही थी? आपको क्या लगता है उसकी जो रिले उसके जो रिलेशंस हो गए उसके बेटे के साथ, उसकी बहू के साथ या उसकी डॉटर के साथ, वो किस तरह के हो गए? उसमें तनाव खिंचाव होता होगा या कि वो खुश से खुशी से रहती होगी? तो आप प्लीज इस पर ध्यान ध्यान दीजिए और कमेंट्स में लिखना ना भूलिए। Cheers to wellness.